आज की जो मैं इस वीडियो में आपको पैटर बताने जा रही है यह पैटर नहीं और यह मैंने बनाई है चोटी सी पेटी आप इसको स्वैटर बनाना जाहिए काडिकन बनाना चाहिए वह बना सकते हैं मैंने एक साल के बच्चे की जो चोटी पेटी है वो बनाई है इसके नीचे में लॉन की जो फ्राक है वो बनाऊंगी तो देखें ये है हमारा आज का पैटन ये पैटन मैंने 105 चैन से स्टार्ट किया था इसमें मैं ये कॉटन त्रेड यूज करें हूं देखें इतना बारीक धागा है ताके बचों को गर्मी ना अब इसको वॉटन यहाँ लगाऊंगी और लॉन की फ्राक के साथ चलाई करूँगी तो इसका या जो पैटन है ये स्टार्ट करने के लिए आ आपने 105 चैन बना करने है पिर डबल क्रोशे करना है पूरा राउंड डबल क्रोशे करने के बाद आपने ये पैटन स्टार्ट करना है चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अचा देखिया हमारे पैटरिन के लिए मैं आपको बदा देखिया आपने करना क्या है आपने 105 चेंज करने है यानि के 105 चेंज कर लेने और उसके जो करने के लेगा हर एक स्टिच में वन डबल क्रोशे करना है आपने 105 चेंज करने के लिए यह करने के बाद आपने यह लास्टिच में करने जारी हूँ एक आप फांच वाँ जो हमारा चेंज है उसमें वन डबल क्रोशे किया हर एक chain में एक double crochet हमने किया ठीक है अब हमारा round second start होगा second round से हम pattern start करेंगे और देखें उसके लिए पहले आपने कर लेना है यहां पर three chains and turn your work देखें इसको आपने से turn करना है turn करने के बाद आपने दूसरा जो double crochet है उसमें double crochet करना है यह जो three chains थे हमारे यह as a first double crochet count होंगे अभी यह हमने 5 double crochet करने है 5 double crochet में 5 double crochet करने है एक तो यह हमारा third double crochet into the third double crochet and four and five यह हमारे 5 double crochet पूरे पैटर में पूरे यह जो फ्राग की body बिना रहे उसमें इसी तरह से यहां जाएंगे starting में 5 double crochet करेंगे और यहां यह हम 5 double crochet करेंगे यह हमारी जो पती होती है वो बनेगी बटन पती कहले बटन टेक कहले बटन करने के लिए बटन बंद करने के लिए यह जो हम पती बनाते है यह वो हमारी बनेगी अब हम यहां से pattern start करेंगे आपने यह रैप करना और डबल क्रोशे करना है into the third chain आपने V-stitch करना है two chains one double crochet into the same stitch नीचे से आपने चार skip करने है पांच में डबल क्रोशे में आपने छे डबल क्रोशे करने है पांच और यह चे यह चे डबल क्रोशे करने हैं अब देखें यह पहले हमने पांच डबल क्रोशे किया पांच डबल क्रोशे पर यह हमारी पट्टी बनेगी फिर हमने एक स्टिच बनाया यहां से आपने पांच डबल क्रोशे करने के बाद दो डबल क्रोशे स्किप किये और तीसरे डबल क्रोशे पर आपने वन डबल क्रोशे किया टूचे एन वन डबल क्रोशे किया टूचे एन डबल क्रोशे पर आपने यहां पर चार स्किप करने है और जो प लुजएर चार डबल ख्रोशे आपने स्किप करने हैं यहां पर पांच में में आपने वी स्टिच बनाना है तो चैन्स, वन डबल ख्रोशें दो दा सेम स्टिच, फिर आपने चार ख्रोशे यहां पर आपने यहां पर देखिए 1 2 3 4 & 5 5th double crochet में आपने 6 double crochet करने है 2 3 4 5 & 6 again आपने यहां से 4 double crochet skip करने और पांच में में आपने V stitch बना रहा है 2 chains 1 double crochet into the same stitch यह राउंड आपने इसी तरह से करते जाना है देखिए और जब आखरी हमारा V stitch आएगा यहां पर यहां जो हमारा fan बने यहां पर आपने last 5 double crochet छोड़ के जो आपने यहां पर आखरी stitch करना है उसके बाद आपको बताते हूं आपने last 5 double crochet में क्या करना है अब यह मैं पूरा round complete करके आपको दिखाती हूं अचा देखिए हमारा round number two complete हो गया है देखिए last stitches जो है 7 stitches हमारे बचे हैं end में हमारा V stitch आया है अब देखिए आपने क्या करना है यहां से two stitches two double crochet skip करने है और third में आपने one double crochet करना है and आगे देखिए एक दो तीन चार और यह इसको मिला कर पांच यह पांच double crochet आपने ऐसे ही हर एक stitch में पांच double crochet करने हैं अब आगे आपने round number three में आपने same इसी तरह पांच double crochet करने हैं आप देखिए आप देखिए हैं अब हमारा जो यहां पर पैटर जो नीचे second round आया है वी-स्टिच में आपने करना है यह वले छे double crochet जहां जहां पर आपका यह वी-स्टिच आ रहा है आपने वहां छे double crochet करने हैं और तीन स्किप यहां से करने हैं यह सेंटर वाले स्टिच में आपने वी-स्टिच बना रहा है देखिए मैं आपको बजाते हूं यहां से हमने इस को रैप किया यहां पर हमने करने है छे double crochet 3 4 5 and 6 यह 6 double crochet करने के बाद यह देखिए यह 6 double crochet करने के बाद आपने यह जो आपके आगे 6 double crochet आये हैं पहले राउंड के इसमें एक दो तीन और तीन इदा से इस वाली जगा पे आपने सेंटर में आपने वी-स्टिच बनाना है यानि के 1 double crochet 2 chains 1 double crochet into the same place यह अब आपने 6 double crochet करने हैं इस वी-स्टिच में 3 4 5 और यह 6 6 double crochet करने के बाद आप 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 का फिरा कि यह वी-स्टिच आगा है इसके 3 stitches जो स्किप करने 1 2 3 and in this place आपने करना है वी-स्टिच 1 double crochet 2 chains 1 double crochet into the same place फिर यहां से 3 double crochet skip करने हैं जो आगे वी-स्टिच हैस में आपने 6 double crochet करने हैं इसी तरह आपने पूरा round complete करना है और यहां पर last में आके आपने इसी तरह से 5 double crochet same as it is करने है यह मैं आपको round complete करके बताती है आपके जो हमारा round number 3 है यह मैंने complete कर लिया इसके मैं last stitch में हूं लेकर last stitch सा वी-स्टिच में आपने जब आपके यहां जब आपके यहां पर आपने वी-स्टिच आ गया है आपने इसमें जुन फर छे दब्ल गोशे करने हैं, यहां पर वी आगा वहीं लाएगा से लेका नोने करें दो कि आएगा। वह लिएगा वहा जो पने पर शेज करने जहां पर जो सेड़ी रावनों को जुन फर दया सिअ घरज़़ना हैं और यहां आप नहीं सेपार टाने को उतनी मैं कि आपने जितनी इयंद की बॉडी की लेंद करraktion कर ले आप ने आपने जो कंदो की क्टायी होती है उसे पहले पहले ने कि मैं आपका ने पता लेइन केि आप पिह आप ने टैन रहओं इन को मिला कि एक दो तीन ये होगे हैं साथ मुझीद। राउंड करने है, साथ राउंड करने के बाद मैं आपको बताती हूं इस क्या गया, आपने क्या करना है। अचार देखें यह जैसे मैंने आपको बोला कि आपने 10 रौंड कर लेने हैं यह देखें मैंने टोटल दस रौंड की है यानि कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ और यह दस रौंड करने के बाद आपने यह जो फ्रंट और बैक है और स्लीज की जो हमने स्पेस पांच faintêtre और यह दौबल करोशे है आपने एसे ही रहने देने हैं उसके बाद आपका देख एक व quello स्चार आ रहा है वृ स्टिच हाने के बाद 1 वक फैं एक दो तीन 3 और यह जो तीन करने के बाद यह चो हाप दा जो हमारा फैन आ रहा तिसके सेंटर ते अपने एक पिन ल एक दो और तीन तो वी स्टिचे की तेया है दो और तीन की चुड़ें यह आधा इसका यहां पर निशानी लगा लिए और उसके बाद आपने क्या करना एक वी स्टीच चोड़ना है और अगले जो बड़ा फैन है चे का उसके तीसरे तीन डब्ल क्रोशी चोड़ने के बाद सेंटर में अपने एक और निशाने लगा लेनी है फिर आप आपने क्या करना है देखें ये तीन जो हाफ था ये एक हो गया उसके बाद यहां से काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ जो है आपने बैक के लिए चोड़ने है ये साथ होंगे बैक साइट के लिए आपने ये चोड़ने है और ये एक हाफ ही है और ये खाफ ही है ठीक है फिर आगे देखें आपके पास समें हाईार केिया हिस से एक फैन और एक वी ठीक हो गया ये डेखें, मैं आपको प्ताती हम या इस से होगा ऐसे, ये आपको ऐसे दिखेगा ठीक हो गया, ये फो अीर और हमार अंउथ। और ये back और ये जो हमने center में जगा चुड़िये ये हमारी sleeves के लिए जगा होगी चलिए अब start करते हैं pattern same as it is वैसे ही करना है जैसे आपको मैंने first two rounds में बताया था 5 double crochet same as it is वैसे ही कर लेने हैं ये हमारे पट्टी के 5 double crochet है 3 chain किये 1 double crochet into the next double crochet ये होगे हमारे 2 double crochet one double crochet into the next double crochet one double crochet into the next double crochet one double crochet into the next double crochet ये होगे 5 double crochet 5 double crochet करने के बाद आपका देखें आपके पास क्या रहा है 20 ही चाहर है तो आपने वी में करने हैं 6 double crochet 3 4 5 और ये होगे हमारा आप देखें आगे पास 6 double crochet आ रहे हैं इसके सेंटर में आपने वी स्टिच करना है 2 chains and 1 double crochet into the same place again 6 double crochets into the V stitch और यह हो गया हमारा 6 double crochet 6 double crochet करने के बाद आपने यहां पर निशानी लगाई थी यहां पर आपने वी स्टिच कर लेना इसको मैं अटा देती हूं 2 chains and 1 double crochet अब देखें आपने क्या करना है यहां भी आपने निशान लगाई थी अगली निशानी हमारी है यह मैंने जो कंदे की जो अंदर जो स्पेस होती है यह मैंने वो छोड़ी है ठीक है यहां से हम कंदे की कटाई शुरू कर रहे हैं अब आपने क्या करना है आपने यहां का एक साइट कंप्लीट होगा फिर हम दूसरा यह फ्रंट का साइट कंप्लीट करेंगे फिर यह मैं बैक बनाएंगे अभी मैं आपको प्ताती हूं देखें आपने इस तरह से टर्न करना है और इसके अंदर यह जो वी है इसके अंदर आपने करना और यहां पे आपने करना है छे दब कुथ टूसरा प्रीचीन एंट वनडबल क्रोशी जो गया दो दबल क्रोशी जार डॉबल क्रोशी ओर करने है जो नेक्स शिक्स्टेचेश हाइं उनके सेंटे में आपने करना है V यानि के 2 chains, 1 double crochet, 2 chains, 1 double crochet अब यहां पे आपने 6 double crochet करने है और यह हो गया 6 यह 6 double crochet होगे अब आपने इसमें V-stitch करना है 2 chains and 1 double crochet into the same stitch अब देखें आपके पास वह हमारे जो फट्टी के 5 double crochet है वह आगया आपने same as it is वैसे ही कर लेने है यह हमारा last double crochet हो गया अब आपने यहां फिर same वैसे ही 5 double crochet करने है turn करना है यह इसी तरह आपने यहां फिर round करते जाने है इसी तरह आपने यहां तक आना है करते हुए फिर यहां से turn लेके वापस इस साइड पर आना है और यह करना है यह हमारी होगे फ्रेंट साइड का एक जो हिस्सा होगा यह वह है हुआ है कि अगरे दापने यहां तक आपने करते जाना है यह से देखे मैंने रहां और आपने यह के साथ हैं और यह हमारे पास ऐसे यह को ऐसे दिखे गाए जाना है एक रांट कर mundial चांडे कर, कितने रांट करने हैं, और यहांट करना है। मैं करने हैं तोड़ करने जाना हैं, यहां से नहीं को जान चांडे के पाते हूं कर सक रूंध सा-चांड मोठों 3-4-5। आएंगे ठीक है अचाहिए यह इसके जो बागी की 10 राउंड से वो कम्प्लीट करने के बाद आपने यहां पर दागा थोड़के इसको खतम कर देना जब इसको खतम हो जाएगा तो यहां पर जो हमने कंदी का जो गैप था वो छोड़के जहां पिन लगाई थी यहां निशा स्टार्ट करना है जोड़ना है और वी स्टिज बनाना है वी स्टिज बनाने के बाद आपने इसको यह अगली जो पिन है यहां तक किसी तरह जैसे राउंड मैं आपको बताया है करते जाना है यहां से टरन लेकर वापिस आना है फिर करना है दस राउंड आपने यह भी करन कंदे कणो को कैसे जोड़ेंगे भी मैं ऊपको बता दूंगी अबिकांपको उन्व पठ्ड वायृं बात् knit करने केगा कट केकेगा और स्थम ही जानते के मैं न हमारा कि मैं परWatch व्रा वैप पुम्हांन सब्रस्द ह llevaते हैं फ्रेंडUNG को यहां पिन लगाया थांसे यहां से लेकर यहां तक वह आपने जोइन करनेong लिती सिर्ग में बताया था एके सेडर में पर यह तरह से जा जानाित करेपास त करनाए यह साधवेर डाउन काई पर जो है क्छोगे एक दो Heugo वर छोता है जो हमारा स्टिच है इसमें आपने छे雷 डू जो नहीं करने टीन करने docu करने और यहां से फिर आपने टर्न कर लेना टरन करने के बाद आपने इसमें व स्टिच बनाना है यह 15 सिच जो है हब इसमें अपने और रहे करना थो यह हो गया हमारा वी स्टिच, वी स्टिच करने के बाद आपने यह जो वी है इसमें फैन बनाना है पॉंच और यह हो गया हमारा छेवार डबल क्रोशे, अब इधर आपने तीन डबल क्रोशे स्किप करने हैं और सेंटर में आपने वी स्टिच बनाना है इसमें आपने 6 डबल क्रोशे करने हैं पांच और यह च्छे करने हैं फिर आपने यह हमारे हो गये है आठमा राउन था यह हमारा राउन था जो इधर से मैंने टर्ण कर लिया अब नुवाँ और दूसमा करना है 10 round करने के बाद आपने यह देखें यहां पर जब यह जो हमारा front है front side का आपने यहां से लेकर 1, 2, 3 और यह 4 इसके अंदर आपने 3 double crochet करने हैं जैसे मैंने इसमें बताया इस तरह देखें वी, fan, V और यह 3 फिर एक दो राउंड उपर करने हैं यहां तक जब आपके यह पूरे हो जाएंगे यह यहां तक 6 है, 7, 8, 9, 10 आपने करने हैं यहां से हम इसलिए छोड़ें यह front काम गलाब नाएंगे जब यह मैं आपको करके दिखाती हूं जब मैं यह 10 कर लूँगी और यह भी मैं जब यहां से लेकर महां तक 10 हो जाएंगे इसके बाद 3 round मैंने करने हैं यह 6 है, 7, 8, 9, 10 10 round करने के बाद मैं आपको बताऊंगे आपने गले की गुलाई कैसे करनी है और इन कंधों को सिलाई कैसे करना है आज देखें यह पूरा करने के बाद आपने यह वाला धागा यहां पर जोइन करना है यह हमारा फैंस चाहिए हमारा फ्रंट का जो है सेकेंड पार्ट बन रहा है यहां प्रागा जोइन किया 5 चेंड करने है 5 और यह 1 double crochet into the यह हमार पास 20 stitch बन गया ठीक है अब आपने अगले में 6 double crochet करने है इसमें आपने वीस्टिच बनाना है 2 chains 1 double crochet into the same stitch और अब यह जो अगला आपका वी है इसमे आपने 3 double crochet करने है छे नहीं करने है 1 2 3 अब आपने यहां से टर्न करना है और टर्न करने के बाद double crochet करने के पाद आपके पास यह सात राउंड एक दो तीन चार पंच छे और यह सात अब आपने जो आप नो दस यहां से टर्न करके बनाना है सेम इसी तरह चलना है तीन राउंड और बनाने है पिर कम इसको मैं बताऊंगे आपने इसको स्टिच कैसे करना है अब आपके पास यह चीज आजाए कि इस तरह से आप आपने क्या करना है यह हमारी back side रहे यह हमारा front है अब आपने इसको इधर से इस स्लाइब करके जोइन कर लेना है यह दोनों जो है यहां से आपने इसको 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 इस को एक साल के बच्चे का जैकिट है जैकिट नहीं है बयटी है आप प्ल रॉौन के साथ लीलिन इस बंची कप्र के साथ फ्रॉक बनाना चाहें ये उसके साथ भका Ctrl बना सकते हैं रहा झाय कहर शोचन के बन लियुक्अ दे जिशेफ एक का हमारा समर कुरूशिय